केमचो विद्याथी मित्रों तमारू स्वागच्छे आपनी चैनल कौशिक बायलोजी और मैथ्स टुटोरियल मा निट MCQ सिरीज ना आ विडियो मा आजे आपने धोरण अग्यार ना चैप्टन नंबर बार खनीच पोशन ना निट मा पुछाई चुकेला आने अन्य पचास मोस्ट इंपोर्टन MCQ ना सुल्यूशन विशे अभ्यास करवाना छे तो आव विडियो ने अंतिम सुधी जो जो अने तमने कोईपण MCQ ना सुल्यूशन मा डाउड्स होई तो मने कमेंट बोक्स मा जरूर थी जणाओ छो आजे मारे बिजेक वात पन तमने विद्यार थी हो जणाओ शे घणा विद्यार थी हो आपनी चैनल साथे जोड़ायला होआ छता बेल आइकन पर क्लिक करेलू नहीं हासे तब बेल आइकन पर तमने क्लिक करो के जे थी मां कोई पन कम्यूनिटी पोस्ट मां कई पोस्ट मुको छो तो तमने ना नोटिफिकेशन माड़ए के जे थी में कोई पन लेक्चर ना टाइमिंग मां चेंच करियो होई तो तमने प्राप्त थाए तो हवे आपने शुरुवात करें आप 50 MC क्यों ने तेना सॉल्यूशन्स थी प्रस्णा नंबर एक, क्लोरोफिल नी मध्यस्त धातू कई छे एला के क्लोरोफिल ना बंधारण मातमे जो हो तो मध्यमा जे आवेली मुखे धातू जे छे तेनी विशे पुछवामा आवेलू जे तो क्लोरोफिल नी मध्यमा आवेली धातू जे शे मुखे ते कई होई छे क्लोरोफिल ना बंधारण मातमार कई आवेलो से मैगनेशम अने क्लोरोफिल ना संसलेशन मात तेना निर्माण मा कई आवेलो से आयान प्रस्टा नंबर बे कोणी नियत रुद्धी अने उत्पादकता माटे सल्फर महत्वनू पोशक द्रव्या छे तो ज़र अबड़ सल्फर निऻ भात करे तो सल्फर मुख्यं ते तमारा बे प्रकाणना एमीनो एसीड ज foul अने उप्योगी छे प्रस्णा नंबर तरण कईू एक आवश्यक खनीच छे के जे कोई पन उत्से चक नो बंधारणिया घटक न थी पन बधा उत्से चको नी सक्रियता माटे उत्ते जग छे अवे मुख्य ते यह आपड़े जो ए तो आपड़ो राइट आंसर जी शे कोई आवश्यक आवश्यक खनीच पोटेश्यम काँगे पोटेश्यम में कोई पन उत्से चक नो बंधारणिया घटक न थी परन तु दरेक उत्से चक नी क्रिया शिल्दा माटे अथा तो यह नहीं आवश्यक खटक छे प्रस्णा नंबर चार निचे आपेल कोना द्वारा वातावरणिया नाइट्रोजन जमा थाई छे आवे वातावरणिया नाइट्रोजन जमा थाओ ए नोमटलबकेनू स्थापन थाओ आन्ने नाइट्रोजन ना स्थापन माट आपने ख्याल शे के मु जे शे कई हो से आप्शन डी एना बी नाु प्रस्टा नम्बर पाँच वनस्पति माटें नीच्चे आपल पह की कई युग लगु पोषक तत्व दंत्य आध राखा मांती ू प्रद Меня। तमा रे गुरु पोषक तत्व को ने याध राखा नुक्त हैं। तो तो में इंग्लिश मां याद राखो चौन के छे मां C अटले सुन तो से कार्बन, H अटले हाइड्रोजन, O अटले ओक्सिजन अने N अटले नाइट्रोजन त्यार पछी याद राखो PSK तो PSK मां को याओ से Phosphorus, Sulfur अने Potassium अने त्यार पछी कैल्शम अने मेंग्नेशन, तो आब धा कैया छे गुरू पोषक तत्व, एनी CY ना जेटला जेशे कैया आउसे लगू पोषक तत्व प्रस्ण नंबर 6, वनस्पती माटे निच्चे आपेल पैकी कोई एक आवश्यक खनिच तत्व नथी, तो कोई आवश्यक खनिच तत्व नथी, तेमा किनों समाश से आयोडीन कारण के बाकीना जे पोटेशम जे शे तमारा गुरू पोषक तत्व छे अने आयोडीन ने कोई पन आवश्यक खनिच तत्व नथी, अने जे थे आपड़ो रायट आंसर आवश्यक खनिच तत्व नथी, प्रस्ण नंबर 7, खनिच पोषण नी उनप नीचे आपेल पैकी एक न थी, तो जे माँ पिलू छे सुकारो थवो, क्लोरोसिस थवो, अशक्त बनवू, अने आतर गाठो टुकी थवी, तो ये माँ थी, रायट आंसर जे शेकल आवश्यक खनिच पोषण नी उनपने रिदे जोवां मलता लक्षणों छे, प्रश्ना नंबर आठ, नीचे पैकी एक कईू सजीव मुक्त जीवन्त जारक वी फोस्फो सिंथेटिक नाइट्रोजन स्थापक छे, तो ये तमारे मुख्योते जे शब्द याद राखानों शेक्त कोई शेक्तों मुक्त जीवी हो जोए, अने जारक रितेसों करूदों हो तो मुक्त जीवन्त जारे बात करेतों, तो मुक्त जीवी मुक्त जीवी मुख्योते कई आउसे ऐज़ेटो बेक्टर अने एजो स्पाइरिलियम अने नॉस्टो, ये बदा के वाँ छे मुक्त जीवी, पने एमा जे जारक प्रकार ना नाइट्रोजन स्थापक जेशे कई आउसे ऐज़ेटो बेक्टर अने नी साथी बिजुतमने टेक्टर में जे उधार ना पिलू छे कई उछे 22 निक्या, और के जे बदने जारक प्रकार ना मुक्त जीवी नाइट्रोजन स्थापको छे, अने जे त्याबडो राइट आंसर है ये आउसे ऑप्शन बी, प्रस् पती उगे छे, तो मैगनेशन नी उणपने लिदे साथी अगत्यानी जे अश्र जोवा मुणै छे कई छे, ये ना जे पर्ण जे पिला पड़वानी शरुवा थाई, जाने तेज यूरियानों जे मुख्य घटक जे नाइट्रोजन तेना पण एज लक्षोन जोवा मुणै जे थे आपड़ो राइट आंसर कई आववसे ओप्षन सी पर्ण पिला पड़े, प्रस्ण नमबर दस, नाइट्रोजन निर्माण माटे कई उससे चक जरूरी छे, तो नाइट्रोजन निर्माण लागर जे में कई उतरी ते नाइट्रोजन नू स्थापन जे शे, एणी मा प्रस्ण नंबर 11, वनस्पतियों माँ इन्यूलिन और आफाईड्स सून छे संग्र माटेना कणों छे अने रेफायर्स नीचो वाद केरे तो रेफायर्स मुख्यत एक चोकस पदार जने के वहाँ छे क्याशियम ओक्जेलेट एवा पदार्थ नुवेस्वों करे छे संग्र करे छे अने जेती आपड़ करे शके यहाँ राइट आंसर कई वहाँ से ओप् मोलीबडेनम् सुका मावसे कानंके मोलीबडेनम ए क्याते नालीबडेंse्च व сигण से अत फिल के वहाँ ख रोशना इसा आपड़ समीध म। लगुरू पूषक तत्वा नुप्रमाण त्याहित्यों कुणा गांपारत निवाद निवाद करें भला तक्रेह में लगु मोस्चत्थम केया पूर। प्रस्ण नंबर चौद लेली वनस्पति मां बोरोन आना माटे जरूरी छे तो बोरोन नी साथे हम्मेशा एद राखानू के शरकरानू स्थाना तरण जे शे बोरोन नी हाजरी मां थाई छे आने जे थियाबडो राइट आन्सर आउसे ओप्षण ए शरकराना वहन माटे प्रस्ण नंबर पंदर ओट पर भुखरा रंगना डागा कोनी उनप थी थाए छे तो मुख्यते जे भुखरा रंगना डागा जे शे एनी माटे जवाबदार जे शे गई शे मैंगेनीस आने जे सायनो ब् Commercial बैक्टेरियम मुख्यते जी वी नैत्रोजन स्थापक छे जे पाणीना हंसराज अगनेला साह जीवन दर्शावए छे ते कोने छे तो सायनो बैक्टेरियमन मुख्यते बे उधार्या आपने ख्याल छे कि तो न्स्टोग अने झाद एननाबीना आजी पाणीन न नाम बले अगनेला आपेलू छे पड़न तु एने कया क्यों हमावा छे ओबेला तो जे हांसराज ओबेला जे शे तेनी साथे सह जीवन दर्शावतु जे सायनो बेक्टिरिया छे जो आमने छे एना बीना अन्ने जे थी आपड़ों यहां राइट आंसर आउसे ओप्षन डी प्रस्ण नंबर सत्तर लगू पोशक तत्वों नी ओणब थी मात्रव वनस्पति नी वृद्धी असर कारक बंती न थी पण तेना निर्धारित कार्यों ने पण आउरो देशे जे वाके प्रकास सांसलेशन अने कणाप सुत्री एलेक्टोन प्रवा तो निच्छे आपेल पैकी कया त्रण खनीजोनु जूद प्रकास सांसलेशन अने कणाप सुत्री एलेक्टोन प्रवा ने आउरो देशे लेकिन निच्छे आपेल आपने जे घटको जेशे खनीजो तेमाती कया खनीजोनी उनब थी प्रकास सांसलेशन अने कणाप सुत्री एलेक्टोन प्रवा आमा एक अगत्यानों भाग बजवे छे जे वी के तमार आपणे जो एतो एक प्रकाननों इलेक्ट्रोन प्रभाजे थाये छे कणाव सुत्रमा एक प्रकाननी रेडोक्स प्रक्रिया छे के जहां कंटिनियूस ओक्सिरेशन न रिरक्षन जो आमडे छे मनले जो मैंगेनीज नी वाद करे तो ते मुख्ये ते प्रकास अंसलेशन दर म्यां जे पाणी नू प्रकास विभाजे थाये छे ए प्रेरे छे अनने जो एफी अरलेके आयन नी वाद करे तो ते फेरोड ओक्सिन ना निर्माननों एक अगत्यानों घटक छे के जे तमारा ETS म पन एक अगत्यानों भाग भचवे छे अनने जे थे आपड़ो राइट आंसर के जो आवलो छे ओप्षन D कौपर मैंगेनीज अने आयन प्रस्ना नंबर अढ़ार वनस्पतिने मैगनेशन नी शेना माटे जरूर होई छे तो पेलो आपड़ो छे प्रोटीन सांसलेशन आगर में कही हुँशे के क्लोरोफिलना निर्माण मा तमारो अलाके एना बंधारन मा मैगनेशन हाजर होई छे पड़ै मैगनेशन बंधारन मा हाजर होई छे प्रस्ना नंबर ओग्नेश वनस्पतिव रुद्धी माटे निच्ची आपेल पैकी कोई एक खनीज आवस्चक लगू पोशक तत्व न थी तो ओव्यस लेक यहाँ से गुरू पोशक तत्व न आपने ख्याल छे के कैल्शयम एक गुरू पोशक तत्व छे अने जे थी आपड़ो रायट आंसर आउसे ओप्शन सी प्रस्णा 20 एलनस नी मूल गंडिकामा नैत्रोचन नुस थापण आना द्वारा थाई छे तो एलनस जे शेदे मुखय देगया आशे तमारा सीम्बीकुल six नि वनस्पति सीवय नी वनस्पति नू नाम शे ऐलनस कांके सीम्बीकुल नी वनस्पति मां मुख्यू प्रांकिया नामना सुक्ष्म जीव द्वारा अने जे थियावडो राइट आंसर कविवाओ से ओप्षण सी फ्रांकिया प्रस्ना नंबर 21 मैंगेनेश शा माटे जरूरी छे तो आपेलो प्यलो ओप्षण छे के कोश दिवालना निर्माण माँ तो कोश दिवालना निर्माण माँ मुख्यते कैल्शम आयन जे छे ये जवाबदार छे बिजू आपेलो छे प्रकास सांसलेशन दिर्म यान पाणी ना प्रकास प्रेरित विगटन माटे तो तेनी माटे मैंगेनेश आवश्यक छे सी जो ये तो क्लोरोफिल ना संसलेशन माटे तो क्लोरोफिल ना संसलेशन माटे मुख्यते कौण जवाबदार छे आयन एफ़ी आने बिजू कोई आवसे मैगनेश्यम एमजी आने नुकलिक एसी ना संसलेशन मापण कोण आवसे मैगनेश्यम तो यह आपड़े जो ये तो कारण के नाइट्रोजिनेस जेशे ए नाइट्रोजन ना स्थापन माटे जवाब दार छे नहीं के आलकोहल ना निर्माण माटे आने छे थी आपड़ो रायट आंसर का यहाऊ से ओप्षन ए प्रस्णा नमबर त्रेविस सहजिवी नाइट्रोजन स्थापक निचे आपेल पएकी कोण छे तो पेलो आपेल उचे एजटो बेक्टर तो एजटो बेक्टर मुख्वेदे काई उचे मुख्ट जीवी नाइट्रोजन स्थापक त्यारपच आपेल उछे फ्रांक किया तो उपर आपड़े 20 मा प्रस्णा ना जवाब मा जोई गया के शिम्बीकूल गुनस्पती सिवाई नी जे गुनस्पती जे शे तेमा मूल गंडी कानू निर्माण प्रस्णा नंबर 24 निचे आपेल कोई एक मुक्त जिवी अ ज़ारक मा नाइट्रोजन स्थापक छे तो पेलो आपेलू उछे बैजन निकिया तो बैजन निकिया जे शे तमारा मुख्वे ते मुक्त जिवी शे परन्तु तेमा ज़ारक स्वसन जोवाँवन छले के उथसे खो बिजू आपलू छे रोडो स्पाइरिल्यम तो रोडो स्पाइरिल्यम मुक्त जिवी पन छे अने ज़ारक पन दर्शावे छे के जेती एक उथसे साच्चू सी जो ए राइजोबीयंगा तो राइजोबीयंगा पहला तो मुख्त जीवी नथी तेकेवा होई छे सह जीवी अन्ने जे थी राइजोबीयंगा के उछजीवी नथे अफ़ियाँ के उछज़ट से खोटु अन्ने foil zostetically प्रास्चना नंबर 25 वनस्पति मां निच्चे आपेल पैकी कईू खनीज पुनः वहन पाम्तू नथी तो जहरे पुनः वहन नी बात करें तो एमां मुख्यों ते तमारा कई आवेशे? B, कैल्शम अने सल्फर पर तो एमां पन साथी अगत यानू जे शे के जे पुनः वहन पाम्तू न थे ते कई आवेशे कैल्शम के जे थे आपड़ो राइट आंसर आउसे ओप्षन सी प्रस्टन नंबर छव विस नाइट्रिफाइंग बेक्टेरिया श्रूं करे शे तो नाइट्रिफाइंग बेक्टेरिया के जे मां मुख्वे ते कोणों समाई साथी शेक तो नाइट्रो कोकस आने नाइट्रो बेक्टर आप बनने द्वारा सवप्राथम सुद्धा चे एमोनिया नूँ ओक्सिडेशन धैने सवप्राथम नाइट्राइट अने त्यार बाद फरीथी ओक्सिडेशन धैने नाइट्रेट नू निर्माण थाई छे अने जे थे यह आपड़ो राइट आंसर जेशे कई आउसे ओप्षन ए के एमोनिया ओक्सिडेश पामी नाइट्रेट बनावे छे प्रस्णा नंबर 27 नीचे आपेल पएक की कईू एक खनीज पाणी ना प्रकाश प्रेरित विगटन माटे आवश्यक छे प्रस्णा नंबर 28 वनस्पतियों नो उचे भूमी वगणना माध्यम माँ थाई छे पाणी ना द्रावन माँ बद्दा जरूरी पोश्रक द्रव्यों बहार थी तेमा उमेरायला छे तो आप पद्दाती कईया नामे ओडखाई छे तो आप पद्दाती ने मुख्यों तेके ना तरी कोड़खाव माँ चे जल सवर्दन और जे थी आपड़ो राइट आंसर जे शे कईवावसे ओप्षण ए जल सवर्दन पण जो तमा इस ओप्षण बी जो तो तेमा आक या आप बलो छे हाईड्रोपोनिक तो जल सवर्दन ने जे पद्दाती जे चे यहने हाईड्रोपोनिक्स तरीके पण ओडखावा मां आवे छे कि जे ते यह आपड़े बी ओप्षण पण कई शक्य ते पण साचो शे लेक जणाओ तो यहाँ अपने जे आक्रूती आपेली जे मुख्याते के नी माटे नी छे के वातावरन भूमी आने जेव भार जेशे ने साथे सब्बंदर्शावतू नाइट्रोजन चक्र बतावेलू छे जे मां आपने जो एनी वात करे तो ए मांक मुख्याते सुन्दर्शावे छे के तमारी कई प्रक्रिया द्वारा बरोबर तमारा जे नाइट्रेट जे छे फरीथी वातावरन या नाइट्रोजन मा रूपान तरीत पामे छे तो ते प्रक्रिया ना कही के वामाँ छे डी नाइ जेयु संबाद्धों नास थवाती लगे तमाला जेयु भार्णों सडों जेशे एमा थी फ़रिथी एमोन यानू सुंधाये छे निर्माण थाये छे आन्ने ए प्रक्रिया जेशे ने सुंके आमावाँ छे एमोनी फिकेशन अन्ने जेथी आपणों मात्र सी ओप्षन जेशे नाइटोजीनेज ने निश्क्रिय बनावानू कारिय कोण करे छे अले तमारा मुख्येते नाइटोजीनेज एंजाइम जे शे ते मुख्येते नाइटोजीनेज एंजाइम ओक्सीजन नी हालचरी मा क्रियाशिल रहे तो न थी अलके अंदर चोका से भी रचना आवेलेवे छे कि जे तमारा नाइट्रोजीन ने ओक्सीजन सामे रक्षन पूरू पाड़े छे ने एक घटक ने के नातरे कोड़ खमावे छे लैग हीमो गलोबिन के छे थे आपड़ो रायट आंसर आउसे ओप्षन बी प्रस्ना नंबर 31 निच्चे पैकी कया स्वरूप मा आयन नू वनस्पती मा अभी सोशन थाए छे तो वनस्पती द्वारा आयन जे छे मुख्यते तमारा फैरिक आयन स्वरूप यलेके एफी प्लस थ्री स्वरूप अभी सोशन पामे छे अने जे थे आपड़ो रायट आंसर तसे ओप्षन बी प्रस्ना नंबर 32 थियो बैसिलस से बेक्टेरियानों समूँ छे के छे आ क्रिया करवा मां मद्दतरूब बने छे तो मुख्यते थियो बैसिलस अने जे बिजो एक बैक्टेरिया शुडो मोना से एक सुन करे छे तमारा नायटरिट ने फरिती वातावन य प्रक्रिया करे छे अने जे थिया आपड़ो राइट आंसर जे शे करे ओसे ओप्षन ए डी नैटरिफिकेशन प्रस्ना नंबर 33 विदान ए आपे लुछे के वनस्पतियों मां सल्फर नी उनपने लिदे क्लोरोसिस थाई छे तो ते विदान क्यों शे साचू शे अने कारण आर आपे लुछे के सल्फर एक क्लोरोफिल प्रोटीन्स अने नुकलिक एसिर ना बंधारण मां होई छे तो ते विदान के उतर से खोटू कांगे नुकलिक एसिर नी वाद करिये तो नुकलिक एसिर मां सल्फर ने परंतु करनू जो आपने छे फोस्फरस अने जेना लिद चेके वनस्पतियों सल्फेड ने सल्फेड आयनों सोरूपे सोशे छे तो ते विदान के उचे साचु छे और कारण आर आपलू छे के सल्फेड ना निर्माण मांटे सल्फर बेक्टेरिया होवा आवश्यक छे तो ते विदान के उथर से खोटू कारण के उजरूर हैं थे के सलफेट नू निर्माण थवाव मांटे सलफर बेक्टेरिया द्वारा सलफेट आया नो निर्माण थशे औने जे थी आपड़के शक्के के यह आपड़ो राइट आंसर को यहाव से आपशन सी के विधान ए साचू छे ने कारान आर खोटू छे प्रस्णा नंबर पांत रिस नीचे आपिल पैकी कईू लगू पोशक्तत्व वनस्पतियों माटे न थी अला पने जे लगू पोशक्तत्व आपिल आचे माँ थी लगू पोशक्तत्व न होय तेने तो कोपर, बोरोन, जिंक अने क्रोम्यम तो क्रोम्यम जे शे ए वनस्पति माटे आवश्यक लगू पोशक्तत्व न थी अने जे थे आवड़ो राइट आंसर थासे ओप्षन डी प्रस्णा नंबर छत्रीस हैड्रोपोनिक द्रावण सूँ छे तो अमड़ाज आपड़ा आ आपड़ो राइट आंसर जे शे कई आवशे ओप्षन डी के पोशक्पदार थो धरावतु संत्रूप्त द्रावण प्रस्णा नंबर साड़त्रीस वनस्पति कोष्णा मध्य पटल माँ कईू खनिच तत्व जोवा माड़े शे तो जहरे मध्यम पटल नी आपड़े वाद करिये तो तेनू मुख्य बंधाराण जे शे के नू बने लुए शे कैल्शम प्रस्णा नंबर आड़त्रीस नीचेना विधानों पए कि कईू विधान मैगनेश्यम साथे सू संगत छे तो पेलू आपन ने आपड़े लू छे के स्वसन साथे संकलाय उससे चकोना बंधार जे ना लिद आपड़ो राइट आंसर जे शे कई आउसे ओप्षन ए प्रस्णा नंबर ओगण चालीस निचेना माथी कई त्रूटी जन्मिया असर माटे नैट्रो जन्नी उनप जवाबदार छे लेके नैट्रो जन्नी उनप ने लिदे कई असर आ निचे माथी जोवा मड C आपड़ो उसे पुष्प सर्जन विलम माँ पड़े अलेके पुष्प सर्जन जे शे ए विलम अलेके मोड उठाई शे तो ए पण साचू छे अन्य जे त्या आपड़ो राइट आंसर आईयां कई ओवसे ओप्षन D आपड़ तमाम प्रस्णा नंबर 40 आलफा कीटो ग्लूटारिक एसिड प्लस बे अनु एमोन याना अन्य एमाथी बनेशे ग्लूटामिक एसिड अन्य ती एक प्रक्रिया माटे जे जवाबदार एक सले उससे चक जे शे ते कई हो शे तो सव प्रथा माँ प्रक्रिया जे आपड़ न्याप प्रस्णा नंबर 41 शिम्भी वनस पतियो माँ हवा मलना नाइट्रोजनना स्थाई करण दरम्यान थती प्रथम स्थीर निपज एसिड अन्यवै एhandो ये त्यों आपड़ प्रथाम ऄदार एक ओसे एन्से ऑप्षन C प्रस्णा नंबर 42 नाइट्रोजन अने पोटेशम नी तूटी जन्य असर सव प्रथम शेमा जोवा मड़े छे तो जराबने नाइट्रोजन अने पोटेशम नी वाद करे तो ती तमारा मुख्यों ते कैया प्रकार ना खनिततो छे प्रस्णा नंबर 43 वनस्पति मा वृद्धी माटे नीचे नामा थी कया खनितततो वधू प्रमाण मा जरूरी छे आपड़े मुख्यत गुरू पोशक तत्वनु जूद ओडखवानू छे तो पेलू जो एतो आपड़े लूशे फोस्फरस, पोटेशम, सलफ़र अने कैल्शम तो पेलू जूद जूद जे छे ए तमार कोई उचे गुरू पोशक तत्वनू के जे थी आपड़ो राइट आ जो बीनी वाद करें तो बीमा तमारा कैल्शम, मैंगनेशम, मैंगेनीज अने कोपर तो यह मुख्यत बाकी ना बे जे छे मैंगेनीज अने कोपर यह तमारा गुरू पोशक तत्वन न थी C जो ए तो पोटेशम, फोस्फरस, सेलेनियम अने बोरोन तो यह पन सेलेनियम अने बोरोन जे छे ए लगुपोशक तत्व छे अने डीनी वाद करें तो मैगनेशम, सल्फर, आयर्न अने जिंक तो आयर्न अने जिंक ए पन तमारा कैया छे लगुपोशक तत्व अने जेना ल मुख्या से लिए प्रकाश मुख्या दर्म्यान पाणि नू प्रकाश वीवाचन मॉलीब डेनम जल लो लो आप लोыл से 9021 अगत्या चीनेज तेनो एक मुख्या बंदा रनिया धित्त थुब मॉलीब डेनम में गयो आऊ शे 1021 नंग घटक त्री जू त्यार पाचि जो ये तो जिंक ए मुख्या ते ऑक्जिन चे बनस्पतियं तस्त्राव छे तेना संसलेशन मा अगतियनों चे जेथी डी साथे कई आउसे बे अने त्यार पाचि आयन तो आयन ये मुख्या ते फैरोडोक्सिन जेशे लगे तमारा जे एटी एस इले तो साचाक्रम मा A साथे कई आउसे 4, B साथे 1, C साथे 3, D साथे 2, अने E साथे 5 अने जे थ्यावडों राइट आंसर थरसे आउप्षन B प्रस्ण नंबर 45, खनीच तत्वों नी उनपना लक्षणों प्रथम कुम्णा पणणों मा जोवा मलेशे ते बतावे छे के खनीच तत्वों आउवहन शिल छे निचे नामाती कया तत्वों नी उनप आ लक्षणों दर्शावे छे तो जहारे आव बहन शिल खनित्त तो निवाद कहेता तेमा कोई आवश मुख्याते सल्फर अने कैल्शेम और जे माथे यहापने मात्रा सुमा पेलू छे सल्फर के जे थे आपड़ो रायटा अंसर कहे हो थासे ओप्षन ए प्रस्ण नंबर 16 निचे नामाती कईू लक्षन मैंगेनेज नी जेरी असर थी वनस्पती मां जोवाँ मड़े छे आवश जेरी असर अलेके विशारता अवश जो कोई पन खनित्त तो एने जरूरी मात्रा करता ओची मात्रा मां होई तो एन आपड़के एछे उनप पन तो ज ए खोटू छे ए मेंगेनेज जेरी असर नी कोई पन विशारता दर्शावतू न थी बीजू आपिलू छे लोह ने नैट्रोजन नी उनपमा वधारो थाए तो ते पन खोटू छे सी यापिलू छे परणा नी पिलाश परती शिराओनी आसपास भूखरा टपका बने तो ते विशारता नू साच्चू लक्षन छे अने जे थी आपड़ो राइट आंसर है यहां कही होँ से ओप्षन सी प्रस्न ुर्पर बें टत्दवनी विशारता शे ना पर आधार राखे छे तो मला जे में किदू ते कि विशारता आठले तम stos दाए पोषक तत्दव जे शे यहनी जरूरी मात्रा करताए वधारे मात्रामा होई तो ते विशारता निर्मान कर से और जे ना लिद द्वारा थती प्रक्रिया जे मां पेली प्रक्रिया मां मुख्या ते सुम बतालू छे के एमोन्या मां थी के नुन्या मन थाई छे नाइट्राइट आने बीजी प्रक्रिया मां नाइट्राइट मां थी के नुन्या मन थाई छे नाइट्रेट तो अवे निम माटे सुमकी देल Q2 B, जे नााेट्रो बेक्टर द्वारा था ये तो ते पन साचू付 ही 옆 des голос C आपलू चे तबको 1 डेने नााइट्रिकेशन कहे से तो तो ते विधन पन साच्चू付 शें पीला जे बेक्तेरिया शे नाइट्रोष, नाइट्रोबेक्टर तने Nitrifying बेक्तेरिया तरी के ओढ़क्षा में आ वे छे आनने D आप में उचे कि जे बेक्तेरिया क्रिया करे शे त्ये प्रकास स्वावलंबी होई छे तो तेु विदांके हो छे खोटू, कारांकि आ प्रकाना बेक्टिरिया जे खे ते प्रकास वावलंबी नी परंतु रास्चानिक स्वावलंबी होई छे, कारांकि ते अकार्बनीक कटकों नूपयोंकरी ने खोराग तैयार करता होई छे, अनि जेना लिदे आपड़ो प्रश्ना नंबर पच्चास सोया बिन मां राइजो बीम वडे नाइट्रोजन नू स्थापन थाई छे निचे नावाथी कईू विधान तेने माटे साच्चू न थी तो पेलू विधान जे शे आ पेलू छे नाइट्रोजिनेज ने तेनी क्रियाशिल्ता माटे ओक्सिजन नी जरूर छे तो ए विधान पेलू जे छे के हुशे असांगत कारां के नाइट्रोजिनेस नी क्रियाशिल्ट दमाटे ओक्सीजन जरूरी न थी आने ज्य थी वरबन सहुछीवी बेक्टेरिया के तमें सहुअचीवी सायनों बेक्टेरिया निवाद करतों तेमा मुख्य देके नी हाजरी जो हमना छे लेग हिमोगलोबीन नी के जे नाइट्रोजिनेस ने ओक्सिजन नी सामे रक्षन पूरू पाड़े छे अन्ने जे थी आपड़ो राइट आंसर है यहां जे शेकर आउसे ओप्षन ए तो आँ हाथा चेप्टर नंबर बार खनीच पूर्षन ना पचास एमसी क्यों ने तेना सोल्यूशन जो तमने कोई पन सोल्यूशन मा कई डाउट्स होए तो कमेंट बोक्स हमने जरूर थी जणाओ जो और जो वीडियो तमने पसंद आवयो होई तो अत्याना तेरे पहला ला कर दो